How to fix Among Us error in Android problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, अगर आपको जो है अमंग अस में किसी भी तरह का एरर प्रॉब्लम आ जाते हैं तो कैसे फिक्स करना है, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ठीक है, अगर दोस्तों आप एंड्रॉयड डिवाइस पर अमंग अस खेल रहे हैं और उसमें दोस्तों कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी एरर आ जाते हैं, ठीक है, तो क्या-क्या सॉल्यूशन आपको करना होगा मैं आपको एक कंप्लीट सॉल्यूशन बता देता हूँ। अगर आपको कभी भी किसी भी तरह का इश्यू आते हैं तो आप इस वीडियो को एक बार रिपीटेड करके देख सकते हैं और प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को बिना देर के हुए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक जरूर करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको कोई भी एरर आते हैं अमंग अस के गेम के अंदर पे, सबसे पहले आप प्ले स्टोर पर जाए, अपडेट कर दीजिए। अपडेट करने के बाद जाइए सेटिंग पर, जाके SIM card and mobile network को ओपन करें, अपना सिम को ओपन कीजिए। उसके बाद प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप पर जाके नेटवर्क का जो यहाँ पर सेटिंग है, नेटवर्क स्विच कीजिए। क्योंकि दोस्तों बहुत बार जो है मैंने देखा है कि आपके जो अमंग अस गेम है यहाँ पर, उसमें नेटवर्क के वजह से काफ़ी एरर वगैरह क्रिएट होते रहते हैं। ठीक है, तो पहले तो आप नेटवर्क को स्विच कीजिए बिटवीन फोर जी और थ्री जी। उसके बाद जब नेटवर्क अच्छा हो जाएगा तो आप दोस्तों नेटवर्क सेटिंग को भी रीसेट करें। कनेक्शन एंड शेयरिंग पर जाए, reset WiFi mobile network and Bluetooth का ऑप्शन है तो उसमें जाके नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर दें। फ़ोन का पासवर्ड भर दीजिए, ओके करके रीसेट कर दीजिए। आपको यदि यह सेटिंग नहीं मिल रहा है तो ऊपर सर्च सेटिंग पर जाके आप टाइप कीजिए रीसेट, आपको यह सेटिंग मिल जाएगा। ठीक है, रीसेट नेटवर्क सेटिंग। तो रीसेट वगैरह कर ले। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके ऐप्स पर जाना है, मैनेज ऐप पर जाना है। मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या फिर ऐप मैनेजर करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद अमंग अस को ओपन करें, फोर्स स्टॉप कीजिए, ओके कीजिए, क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा करके ओके कर देना है। उसके बाद दोस्तों सिंपली डिवाइस को रिस्टार्ट कीजिए और उसके बाद दोस्तों अमंग अस को ओपन कीजिए। सबसे मेन और इम्पोर्टेंट बात, ऑनलाइन पर क्लिक करें और यहाँ पर जो आपको एक रीजन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक कीजिए। और आप दोस्तों जिस भी रीजन पर रहते हैं, जैसे कि नॉर्थ अमेरिका, एशिया और यूरोप, तो आप उसको सेलेक्ट करना मत भूलिएगा। ठीक है, तो अगर कोई भी एक रीजन जो है यहाँ पर दोस्तों आ, सही से सेलेक्ट नहीं करते तो आप दोस्त लोगों के साथ खेल नहीं पाओगे। ठीक है, आपके फ्रेंड्स के साथ आप खेल नहीं पाओगे। मान लीजिए आपके फ्रेंड आपके जो है यहाँ पर कुछ ही दूरी में रहते हैं, ठीक है, सेम रीजन पर है, और मान लीजिए आपके फ्रेंड ने यहाँ पर सेलेक्ट कर रखा है नॉर्थ अमेरिका और आपने सेलेक्ट कर रखा है एशिया, तो दोनों एक साथ कभी खेल नहीं पाओगे। ठीक है, तो दोनों को एशिया सेलेक्ट करना है। उसके बाद आप एरर को भी फिक्स कर दोगे और अपना गेम प्ले भी यहाँ पर आप कर सकते हैं। तो बस उतना सॉल्यूशन काफ़ी है आपके अमंग अस के कंप्लीट एरर प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए। ठीक है, लेकिन दोस्तों कभी-कभी क्या हो जाता है और भी प्रॉब्लम आ जाते हैं, तो उस वक्त दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली प्ले स्टोर पर जाना है, गेम को अनइंस्टॉल करके आपको सॉफ्टवेयर अपडेट कर देना है। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद गेम को प्ले स्टोर से री इंस्टॉल कर लीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो ये दोस्तों एक कंप्लीट सॉल्यूशन मैंने आपको बता दिया है गेम के एरर के बारे में। तो जब भी आपको किसी भी तरह का इशू हो जाते तो आप सिंपली इस प्रोसेस को फॉलो करके प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.